नमस्ते साथियों, झारखंड एकेडमिक काउंसिल के आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम वर्ष 2024 से संबंधित आज के इस नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो साथियों, जैसा कि हमने पिछले वीडियो के अंदर आप सभी को जानकारी प्रोवाइड किया था कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा अपने आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम को जल्द ही प्रकाशित किया जाएगा। और साथियों, जो एक्सपेक्टेड डेट बताया गया था साथियों, उसमें मैंने आप सभी को बताया था कि मई महीने के पहले या फिर दूसरे सप्ताह तक जो है ये रिज़ल्ट आ, सभी विद्यार्थियों के सामने प्रकाशित कर दिए जाएंगे। तो साथियों, मई महीना का जो 10 तारीख है वो निकल चुका है और वर्तमान में रिज़ल्ट को लेकर कुछ अपडेट जो है झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा जो है निकल कर आया है। उसके विषय में मैं आप लोगों को पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में दूंगा कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल जो है कब और कितने बजे अपने तीनों आ, दोस्तों कक्षाओं के जो रिज़ल्ट है वो प्रकाशित करने जा रही है। तो साथियों, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा ताकि पूरी जानकारी जब भी हमारे चैनल के माध्यम से आप सभी को प्रोवाइड की जाए तो अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों, झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा अपने दसवीं और बारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम को साथियों अप्रैल माह के अंदर जो है प्रकाशित किया गया था, जिसमें जो दसवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम है उसे 19 अप्रैल को प्रकाशित किए गए। साथियों, 30 अप्रैल को अपने बारहवीं बोर्ड के आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स का जो रिजल्ट है वो एक साथ प्रकाशित कर दिया गया। जैसे ही ट्वेल्थ और टेंथ बोर्ड के रिजल्ट प्रकाशित हुए, उसके बाद जो आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थी थे वो अपने रिजल्ट को लेकर इंतज़ार कर रहे हैं। और मैं आप लोगों को बता बताना चाहूँगा कि जो झारखंड एकेडमिक काउंसिल के जो अधिकारी हैं उनके द्वारा एक न्यूज आर्टिकल में बताया भी गया था कि मई महीने के पहले सप्ताह या फिर दूसरे सप्ताह तक जो रिजल्ट है वो प्रकाशित कर दिए जाएंगे। अब साथियों, मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ कि जो ये रिजल्ट है वो कब तक प्रकाशित की जाएगी। तो साथियों, यहाँ पर जैसे हम लोग रिजल्ट के सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो अभी हमें सिर्फ इंटरमीडिएट और सेकेंडरी के जो रिजल्ट्स है वही देखने को मिलते हैं झारखंड एकेडमिक काउंसिल के ऑफिशियल रिजल्ट पोर्टल के अंदर। तो और साथियों, जब रिजल्ट आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं रिजल्ट जब पब्लिश की जाएगी वो भी यहीं पर पब्लिश किया जाएगा। उससे पहले जो साइट है वो प्राइवेट होंगे, जैसा हर बार किया जाता है, आप सभी को पता होगा। और अब मैं आप लोगों को जो डेट है उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दे देता हूँ। तो साथियों, वर्तमान में जो लेटेस्ट अपडेट है रिजल्ट को लेकर न्यूज आर्टिकल्स के माध्यम से, उसमें यह बताया जा रहा है कि 15 मई आ, को झारखंड एकेडमिक काउंसिल के तरफ से अपने आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम को जो है प्रकाशित किया जा सकता है। और यहाँ पर एक डेट ये भी बताया गया है कि अगर तीनों तीनों जो कक्षाओं का रिजल्ट है वो एक साथ अगर पब्लिश किए जाते हैं तो जो है 20 तारीख तक जो है ये डेट जा सकता है। और उससे पहले अगर झारखंड एकेडमिक काउंसिल चाहे तो 15 तारीख को ये रिज़ल्ट प्रकाशित कर सकती है। कुछ अपडेट्स के अंदर ये भी बताया गया है कि जो लोकसभा चुनाव अभी झारखंड में वर्तमान में चल रहे हैं उसकी वजह से जो रिज़ल्ट है उसमें देरी भी हो सकती है। और ये भी बताया गया है कि जो 15 तारीख है, 15 तारीख से 20 तारीख तक के बीच में झारखंड एकेडमिक काउंसिल अपनी जो रिज़ल्ट है वो प्रकाशित कर सकती है। बाकी साथियों, झारखंड एकेडमिक काउंसिल की तरफ से भी ऑफिशियल जानकारी नहीं आया है कि किस डेट को ये रिजल्ट पब्लिश होंगे। तो साथियों, ऑफिशियल जानकारी के लिए बने रहिएगा हमारे चैनल पर, क्योंकि जैसे ही जानकारी झारखंड एकेडमिक काउंसिल की तरफ से आएगा सबसे पहले आप सभी को अपडेट हमारे चैनल के थ्रू ही किया जाएगा। और बाकी साथियों, मैं आप लोग को यहाँ पर कंफर्म करना चाहूँगा कि जो रिज़ल्ट है वो तैयार है सभी आ, जो कक्षाओं का, सिर्फ अपलोडिंग का कार्य किया जाएगा और उसके बाद रिजल्ट पब्लिश किए जाएंगे। अगर पॉसिबल होता है तो 20 तारीख तक ये रिजल्ट जो है पब्लिश हो जाएंगे, यानी कि 15 से 20 में के बीच में, जिसमें 15 तारीख भी हो सकते हैं या फिर 20 तारीख भी। और अगर जो एकेडमिक काउंसिल है वो अगर चाहेगी कि जो लोकसभा चुनाव चल रहे हैं ये ख़त्म होंगे उसके बाद ही रिजल्ट पब्लिश होंगे, तब साथियों जितने भी विद्यार्थी हैं आप सभी को थोड़ा और इंतजार करना होगा, और वरना जो रिजल्ट है वो 20 तारीख तक पब्लिश कर दिए जाएंगे। तो साथियों, चैनल पर बने रहिएगा, जैसे ही लेटेस्ट अपडेट आएगी सबसे पहले आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से अपडेट किया जाएगा। धन्यवाद।